देखिए, आप और हम इस बात को बखूबी जानते हैं कि हम तक जो पानी पहुंचाया जाता है ये हमारी हुकूमत हम तक पहुंचाती है। इसके लिए वो क्या करते हैं, हमारे गांव के आसपास एक तो पानी का वो ज़रिया बनाते हैं बहुत बड़ा, जैसे बंद बनाते हैं, कुएँ खुदवाते हैं, ट्यूबवेल या बोरवेल करवाते हैं। मगर पानी को वहाँ से हमारे घर तक पहुँचाने में काफ़ी लोग मुलव्विस होते हैं। वो लोग मुसलसल मेहनत करते हैं, जिस पे हमारी हुकूमत का बहुत ज़्यादा पैसा भी खर्च होता है। तो ये हमारी ज़िम्मेदारी है कि पानी हम एहतियात से इस्तेमाल करें, जितनी ज़रूरत है उतना ही इस्तेमाल करें। काफ़ी मरतबा ऐसा होता है कि हम हमारी ज़रूरत से ज़्यादा पानी का इस्तेमाल करते हैं, बेज़ाया पानी को बहने देते हैं, उसकी फजूल खर्ची करते हैं। तो जैसे कि आप जानते हो कि क़यामत के रोज़ पानी का भी हिसाब होने वाला है। तो आप बेहतर है कि पानी जितनी ज़रूरत है उतने ही पानी का इस्तेमाल करें, बेज़ाया पानी ना बहाएं, क्योंकि ये कीमती शय है और ये एक ना एक दिन ख़त्म होने वाली है। आप अगर न्यूज़ पढ़ते होंगे या फिर आपने कहीं पढ़ा पढ़ रहे होंगे तो जैसे जैसे दिन गुजर रहे हैं वैसे वैसे दुनिया में मौजूद बड़ी बड़ी झीलें, यानी जहाँ पे पानी जमा करके रखा गया है, वो धीरे धीरे सूख रही है। बहुत से इलाकों में जो कुएं वो भी सूख चुके हैं। हम अगर बोरवेल कर रहे हैं तो बोरवेल में पानी नहीं आ रहा, बंद जो है वो सूख रहे हैं, तो पानी धीरे धीरे ख़त्म हो रहा है। तो ये अगर हमें हमारी आने वाली नस्लों के लिए पानी बचाना है तो ये हमारी जिम्मेदारी है कि हम पानी को बेज़ाया इस्तेमाल ना करें। अगर हमारा हाथ धोना हो जाए तो नल बंद कर दे, सब्जी धोते वक्त पानी भगोने में लेकर धोए, नल के नीचे ना धोए, जिससे कि पानी बहुत ज़्यादा ज़ाया होता है। तो इस बात का आप भी ध्यान रखिए। आपके घर में आपकी वालिदा, आपके वालिद और आपके घर के जितने लोग हैं उनको बताइए कि पानी की जितनी ज़रूरत है उतना ही इस्तेमाल किया जाए तो बेहतर है, क्योंकि हमें इसे हमारे आने वाली नस्लों के लिए बचाना है।